नमस्कार दोस्तों, हम आज हम इस बढ़िया पाम का एनालिसिस करते, देखते इस पाम में क्या क्या खासियत है। सबसे पहले तो ये जो पाम की चौड़ाई है, ये इस तरह का पाम जब व्यक्ति के जीवन में रहता है तो ये लोग एक योद्धा किस्म के लोग रहते हैं, वॉरियर टाइप, जो पुराने जमाने में जो युद्ध लड़ते थे और जो मेहनत करते थे, तो उस तरह के व्यक्तित्व के ये धनी रहते हैं। एक्सट्रीम लेवल की मेहनत करते ये लोग। और इनके पाम में अगर हल्की भी फेट लाइन है, पाम का खाली टेक्सचर अच्छा है, तो ये लोग लाखों रुपया कमाते हैं। बहुत बार देखा गया है फेट लाइन भी ना हो ऐसे पाम में तो भी ये लोग लाखों रुपया कमाते हैं। ये सबसे बड़ी खासियत है। इस पाम की साइज देखकर अगर इनमें फेट लाइन हल्की भी है तो भी अच्छा खासा पैसा कमाते। पहली चीज, बहुत मेहनती होते। और जब आपके ये चार ग्रह अच्छे हो तो व्यक्ति बेसिक सफलता इजीली पाता है, चाहे उसकी फेट लाइन हो या ना हो। अब इनका अंगूठा देखिए कितना स्ट्रांग, तो स्ट्रांग व्यक्तित्व होगा और थोड़े से अकड़ भी होगी इनमें, और अपने हितों की रक्षा करने वाले व्यक्ति भी होंगे। इनकी छोटी उंगली अच्छी खासी फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है सूर्य उंगली की ओर, तो डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, कम्युनिकेशन, चीज़ों को संभाल कर रखना, अकाउंट्स और याद शक्ति, इसमें मास्टर होते ये लोग। और जिसका अंगूठा और ये उंगली और ऐसा चौड़ा पाम हो तो सफलता उनके कदम चूमती है। अब इनके बुध पर्वत की ओर चलते। बुध पर्वत अपने आप में उठा हुआ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो व्यक्ति को सुंदरता देता है, बोली अच्छी देता है, साफ बोली देता है, और बिजनेस एक्यूमेन ऐसे लोगों में अच्छा खासा होता है। इनके सूर्य पर्वत पर देखे, हाँ एक और खासियत, ये पार्ट एवरेज से थोड़ा सा ज्यादा है, तो व्यक्ति इस पार्ट के कारण भी अच्छा खासा पैसा कमाएगा। अब सूर्य पर्वत की ओर चलते, सूर्य पर्वत पर देखे तो कोई स्ट्रांग रेखा है ही नहीं। तो जब स्ट्रांग रेखा नहीं होती तो व्यक्ति को ज्यादा संघर्ष नहीं करना पड़ता, बहुत कम संघर्ष करना पड़ता है। और यहां पर एक ट्रायंगल का फॉर्मेशन बन रहा है, पर ये कंप्लीट होगा तो इनको बहुत ज्यादा लाभ होगा जीवन में, पर अभी तक कंप्लीट नहीं है, पर ये बनेगा जरूर, क्योंकि वहां पर फॉर्मेशन बना है। ये जीवन में किसी न किसी पार्ट पर इनके जीवन में ये ट्रायंगल बनेगा और उस समय इनका ह्यूज लेवल का विकास होगा।
एक प्रॉपर्टी की साइन भी है, पर वो भी थोड़ी सी डल है, कंप्लीट नहीं बोल सकते फिलहाल, क्योंकि चारों ओर से पैक होनी चाहिए, ये भी भविष्य में पैक होगी। अब चलते इनके शनि पर्वत पर। शनि पर्वत काफ़ी रोड की तरह फ्लैट है, तो ये भी प्लस पॉइंट है। और उस पर मनी रिसीविंग एंटेना तीन चार बने हुए, तो ये भी व्यक्ति के जीवन में ज़्यादा धन देती आम लोगों से ज़्यादा। और यहाँ पर एक हल्की सी लाइन बनी हुई है, तो बुढ़ापे तक इनको इनकम की कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। और एक लाइन ऐसी है जो ये पॉलिटिकल कनेक्शन की ओर इशारा करती है। ऐसे लोगों के पॉलिटिकल दोस्त, सरकारी दोस्त ज़्यादा बनते हैं। और इनके, इनको मैंने ये सवाल पूछा भी था, तो इनके जीवन में वो रोल था, पर ये रोल वापस आता है। इस लाइन के कारण बार-बार व्यक्ति ऐसे लोगों से संपर्क में आता है। हाँ, कमाई का साधन जरिया बनता है इसी पीरियड में, इसी पीरियड में बनेगा कमाई का साधन का जरिया। ये होगा पीरियड इनका उम्र लगभग तिरपन चौपन के आसपास। उस पीरियड में वापस इनका पॉलिटिकल कनेक्शन जीवन में स्ट्रांगली आएगा और अच्छी खासी अर्निंग देगा। तो ये डबल टाइप से अर्निंग होगी, एक ये रेगुलर अर्निंग और एक ये पॉलिटिकल लोगों से हाथ मिलाकर अर्निंग। तो बुढ़ापे में इस तरह का रोल इनके जीवन में होगा। इनके जीवन में देखिए कोई साइन ज़्यादा है नहीं, पर गुरु पर्वत कितना बड़ा है। ऐसे लोगों को भरा पड़ा परिवार मिलता है, सुखी संबंध परिवार मिलता है, खाने के शौकीन होते, अपने कार्य का विस्तार भी ये लोग अच्छा खासा करते हैं। बहुत बार तो देखा गया है ये लोग खाने के टेस्ट के कारण खुद खाना बनाना सीखते जीवन में, और इनके हाथ का खाना बना हुआ भी बहुत टेस्टी होता है। हाँ, इनको खाना खराब मिल गया तो इनका मूड ऑफ हो जाता है। गुरु पर्वत आपको हमेशा खाने का शौकीन बनाता है और कार्य का विस्तार भी अच्छा करवाता है और अच्छा धन भी देता है। अब चलते इनके अंदरूनी मंगल की ओर। अंदरूनी मंगल भी इस तरह का है जैसे ये कोई स्पोर्ट्स पर्सन हो, हो ना हो जीवन में ये कोई ना कोई स्पोर्ट्स के तो मास्टर होंगे ही। और इस तरह का अंदरूनी मंगल व्यक्ति को अगर थोड़ी सी एनर्जी व्यवस्थित लगाते या लगाई होगी तो नेशनल लेवल तक तो पहुंच ही जाता है। स्टेट या नेशनल लेवल तक तो स्पोर्ट्स के अंदर व्यक्ति पहुंच ही जाता है। ये इतना अच्छा मंगल है इनका, शारीरिक बल ह्यूज लेवल का देता है। और हो ना हो ये कोई स्पोर्ट्स के मास्टर होंगे ही जीवन में। अब चलते इनके भारी मंगल की ओर। भारी मंगल अच्छा खासा उभरा हुआ है। ये व्यक्ति को जब किसी से मिलता है इस तरह के मंगल वाला व्यक्ति तो एनर्जी के साथ मिलता है, ह्यूज लेवल की एनर्जी होती है, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है और इनके साथ अच्छी खासी दोस्ती यारी होती है व्यक्ति की और अच्छा खासा बिजनेस देता है व्यक्ति को, और संकट के समय अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। इनका एक और प्रश्न था, क्या विदेश का योग है? तो मैं कहूंगा इनका चंद्र पर्वत इतना भी अच्छा नहीं है और नहीं खराब है, और नहीं ऐसी कोई लाइन इनकी जा रही है, ठीक है थोड़ी सी लाइनें जा रही है तो विदेश घूमने जा सकते हैं, पर विदेश का कोई पक्ष फिलहाल दिख नहीं रहा है। अगर ये चंद्र पर्वत इस तरह से थोड़ा सा फैला हुआ होता, ये यहाँ से थोड़ा सा दबा ना होता और इस तरह से होता तो हो सकता था चांस इनका विदेश से संबंध आने में, पर रहेगा अगर संबंध आया भी तो वो ज़्यादा संबंध रहेगा नहीं विदेश का। तो ये विदेश सब्जेक्ट इनके दिमाग से इनको निकाल देना चाहिए। पर चंद्र पर्वत ऐसे अच्छा है, बुद्धिशाली होते व्यक्ति, रिफाइंड सोच होती है, पर चाहिए वैसा उभार नहीं है चंद्र पर्वत का। जैसे गुरु पर्वत का उभार है वैसा उभार नहीं है, पर है क्लीन, साफ है। और यहां पर मनी ट्रायंगल देखते हैं, मनी ट्रायंगल एक बना हुआ इस तरह से, तो मनी ट्रायंगल भी इनके जीवन में है, तो धन तो आता रहेगा इनके पास, धन की कोई कमी रहने वाली नहीं है जीवन में। अब चलते इनके शुक्र पर्वत पर। शुक्र पर्वत काफी स्पेस लिए हुए, बहुत ज्यादा बड़ा स्पेस है इनके शुक्र पर्वत पर, पर उभार नहीं है। तो लग्जरी इनको सब मिलती होगी जीवन में, पर ये लग्जरी के चाहक नहीं बनते, उसके पीछे नहीं भागते। जब शुक्र पर्वत आपका इलाका बड़ा हो पर थोड़ा सा फ्लैट हो तो व्यक्ति को लग्जरिया तो जीवन में मिलती है, पर उसके पीछे भागते नहीं। ये इस तरह का नेचर बनता है। और साफ सुथरा है चंद्र शुक्र पर्वत, तो कोई ज्यादा टेंस लेने की जरूरत नहीं। अब चलते इनकी हृदय रेखा पर। हृदय रेखा को देखें तो ये एक पार्ट हृदय रेखा का गुरु पर्वत की ओर जा रहा है और ये लगभग उम्र 35-36 के आसपास इनका दिमाग चेंज होगा और पैसा कमाने की ओर दौड़ेगा। उसके पहले ये ज़्यादा आदर्शवादी व्यक्तित्व की ओर जाएंगे, मुझे इसी तरह जीवन जीना, इसी तरह रहना, यही मेरी सोच है। पर उसके बाद 35-36 से देखिए यहाँ पर ये हृदय रेखा यहाँ पे ब्रेक है, और ये पार्ट बत्तीस साल हुआ और उसे चार साल और ऐड करो तो ये छत्तीस साल वाला पीरियड इनके दिमाग में एक चेंज लाएगा और यहाँ से इनका दिमाग पैसा कमाने की ओर अग्रसर होगा। पर यहाँ से दो तीन चीजें होगी। एक तो 24 घंटा पैसा सोचेंगे, उसके पहले पैसे के बारे में सोचा तक नहीं होगा, केवल आदर्शवादी व्यक्तित्व की ओर इनका ध्यान होगा। पर जैसे पैंतीस छत्तीस का साल आएगा तो ये पाम आने का कारण भी वही है कि अब इनको पैसे की, अभी वर्तमान उम्र इनकी थर्टी फाइव ईयर्स है, पैसे की भूख लगी होगी इनको, क्योंकि ये बदलाव अब आ रहा है और वो कैसा किस तरह से कमाएंगे वो जानने के लिए ये palm analysis के लिए आया है। और यहां से इनका मन चेंज होगा। दो तीन चीजें इनके जीवन में होगी। एक तो यहां से पैसा कमाने का इनका माइंड जाएगा, दूसरा कामुक भावना बढ़ेगी, तीसरी कभी-कभी फिजिकल होंगे। ये तीन चीजें इनके जीवन में पैंतीस छत्तीस से शुरू होगी। और हार्ट लाइन काफी अच्छी है तो ये भी पैसा कमाने में मदद करती है। अब चलते इनके माइंड लाइन पर। माइंड लाइन को देखें तो जीवन रेखा से जॉइंट होकर चल रही है और इस तरह से चल रही है। जब माइंड लाइन छोटी होती है तो बुद्धि प्रतिभा तो अच्छी होती है व्यक्ति में, पर एक माइनस पॉइंट होता है, व्यक्ति थोड़ा सा दबाव आ जाता है तो विस्फोटक हो जाता है। ये एक माइनस पॉइंट होता है। और जब चंद्र पर्वत पर झुकती है तो इमेजिनेशन पावर तो बढ़ता है, पर घर में किसी एक व्यक्ति को बहुत ज्यादा बोल बोल करते हैं और वो व्यक्ति इनसे परेशान रहता है। ये एक माइनस पॉइंट रहता है। और यहां पर देखो एक लाइन इस तरह से भारी मंगल से आकर इनकी फेट लाइन को काट रही है। तो इस समय कोई ना कोई हो ना हो पारिवारिक बंटवारा या झंझटमारी का व्यक्ति को सामना करना पड़ता है। जब भारी मंगल से कोई रेखा आके फेट लाइन को काटती है उस समय इस तरह की चीज होती है। तो ये हो सकता है इनके जीवन में ये अड़तीस के आसपास ऐसी कोई चीज हो, क्योंकि जब भी कोई भारी मंगल से रेखा आके फेट लाइन को काटती है तो पारिवारिक क्लैश क्रिएट होता है और जो बंटवारे की स्थिति आती है उस तरह की स्थिति पैदा होती है। तो हो सकता है इनके जीवन में भी ऐसा चीज हो या कोई ना कोई पारिवारिक एक्सपेंस आता है और व्यक्ति को एक्सपेंस करना पड़ता है। ये दो में से कोई एक चीज का फल इनको यहां पर मिलता दिखेगा।
अब चलते इनकी जीवन रेखा पर। जीवन रेखा को देखें तो ये उम्र लगभग कंप्लीट पैंतीस छत्तीस तक परिवार के साथ मिलकर रहने की सोच वाला जीवन दिखा रही है और इनका मंगल साफ है। तो यहाँ पे जब मंगल इस तरह का क्लीन होता है और कोई लाइनें इस तरह से नहीं होती तो व्यक्ति के जीवन में मैरिज लेट होती है। अब इनके मैरिज का भी प्रश्न था, अभी वर्तमान उम्र पैंतीस है और यही पैंतीस का पार्ट है। अगर या तो ये रेखा इनकी शादी कराएगी और ये शादी नहीं हुई इस साल इनके जीवन में, तो ये शादी होगी इनकी लगभग 42 के आसपास। ये 100% चांस है। और इनका प्रश्न था लव मैरिज होगी कि अरेंज, तो जब कोई इस तरह से लाइन निकलती है तो ज़्यादातर देखा गया है व्यक्ति की मैरिज लव नहीं होती, अरेंज होती है। अगर लव भी करता है व्यक्ति तो लव कम अरेंज होती है। तो इस तरह का फल व्यक्ति को जीवन में मिलता है। तो इनके सेकंड प्रश्न का भी जवाब इनको मिल गया। और जब इस तरह की जीवन रेखा होती है तो व्यक्ति वेल टू do family में जन्म लेता है। इनको बेसिक चीजों के लिए कभी लड़ना नहीं पड़ता, कोई संघर्ष करना नहीं पड़ता। यहां पर कोई संघर्ष ही नहीं दिख रहा है, जिगजैग है ही नहीं। तो इनको हंसते कूदते इनके 35 साल गुजर गए होंगे, पता भी नहीं चला होगा इनको। कोई बोझ नहीं आया होगा, कोई झंझट मारी नहीं हुई होगी, स्मूथली लाइफ जीवन जिए होंगे। क्योंकि ज्यादा झिकझैक होता है तो व्यक्ति को संघर्ष करना पड़ता है। और उसके बाद 35-36 से इनकी नई जीवन की शुरुआत होगी और ये इस तरह से लाइन चलेगी। और यहाँ पर दो डिवाइडेशन है तो इनको यात्राएं काफ़ी करनी पड़ेगी। और जीवन रेखा काफ़ी स्मूथ है, कोई उस पर राहु रेखा का वार नहीं है, तो नॉन स्टॉप जीवन की गाड़ी चलती रहेगी। अब चलते इनकी फेट लाइन पर। फेट लाइन को देखें तो केतु पर्वत से ही शुरू होकर ऐसे चल रही है और यहां से एक थोड़ा सा बदलाव आ रहा है और इस तरह से चल रही है। इसका मतलब क्या, जब केतु पर्वत से आपकी जीवन रेखा शुरू होती है तो बेसिक रिक्वायरमेंटें पूरी होती है, यानी इन्होंने पूर्व जन्म में कोई अच्छे कार्य किए रहते तब इस तरह की फेट लाइन मिलती है। यानी बेसिक चीजों के लिए लड़ना नहीं पड़ता, वो यहां पर भी दिख रहा और यहां पर भी दिख रहा। वेल टू do family होती है व्यक्ति की और जीवन स्मूथली चलता है। और यहां पर देखिए इनकी जिस तरह की फेट लाइन है तो मेहनत कमाने में हमेशा इनको ज्यादा लगेगी। इनकी टोटल जीवन भर फेट लाइन इसी तरह से पतली है।
एक माइनस पॉइंट होता है, लोगों का साथ नहीं मिलता। जब पतली फेट लाइन होती, पैसा तो आप कमाते हो पर लोगों का साथ नहीं मिलता, अकेलेपन से लड़ना पड़ता है, पहली चीज। और सुबह से लेकर शाम तक जद्दोजहद करनी पड़ती है पैसा कमाने के लिए। ये दूसरा फल होता है। पैसा आता है, पैसा आपको पाम का कलर, पा माइंड लाइन, हार्ट लाइन अच्छी हो, हाथ का टेक्सचर अच्छा हो तो पैसा आता है, पैसे का कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर व्यक्ति को सुबह से लेकर शाम तक संघर्ष करना पड़ता है पैसा कमाने के लिए। अब दूसरा जो बदलाव है, यहां पर जो दिख रहा है वो यहां पर भी दिख रहा है। देखिए यहां से इनकी फेट लाइन एक अलग शुरुआत हुई और ऐसे चली, यहां से एक और फेट लाइन अलग चली और यहां से एक और, यानी बार-बार जीवन में इनके बदलाव आएगा, बार-बार कमाने के माध्यम में। पहला बदलाव आएगा इनके लगभग 35-36 के आसपास और ये चलेगा लगभग उम्र 48 तक। उसके पहले एक और फेट लाइन डेवलप हो रही है, वो लगभग 44 के आसपास है, और एक फेट लाइन और डेवलप हो रही है, ये हो रही है 50 के आसपास से 56 तक, और एक 56 से और एक फेट लाइन, और यहां से 54 से एक और फेट लाइन। तो इस तरह से इनका जीवन बार-बार इनकम का सोर्स चेंज करेगा, बार-बार। एक कांस्टेंट इनकम वाला हाथ नहीं रहेगा, बार-बार इनकम के माध्यमों में चेंज आएगा, पहली चीज। दूसरा, यहां पर देखिए एक जो बाहरी मंगल से रेखा आ रही है, ये लगभग 37, 38 के आसपास कुछ ना कुछ पारिवारिक, जो मैं पहले ही बता चुका हूं, उस तरह का कुछ इनके जीवन में होगा। और उसके बाद यहां पर एक रेखा काट रही है और यहां पर कोई ना कोई आर्थिक नुकसान इनको जाएगा, ये 42, 40 के आसपास और 42 के आसपास। उसके बाद यहां से एक और 43 के आसपास व्यवसाय शुरू करेंगे और ये आगे बढ़ेगा, और एक व्यवसाय और शुरू होगा और यहाँ पर कोई ना कोई पारिवारिक खर्च जीवन में आएगा 50 के आसपास। तो ये इनकम कंटिन्यू रहेगी इनके पास, इनकम का प्रॉब्लम नहीं आएगा। एक दो जगह पर जैसे ये नुकसान और ये एक दो नुकसान दिख, दिख रहे, उसके सिवा कोई ज़्यादा नुकसान इनके जीवन में दिख नहीं रहे। तो इनकम कंटिन्यू रहेगी, खर्च का पैमाना भी रहेगा, पर इनकम रहेगी और बार-बार इनकम के स्रोतों में बदलाव आएगा। तो इस तरह का इनका जीवन रहेगा। आशा रखता हूं इनके सभी प्रश्नों के जवाब मैंने दे दिए और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।